Hello, welcome to my channel. और आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो नेट का एग्ज़ाम होना था वो भी कैंसिल हो चुका है, कोरोना के कारण कैंसिल हुआ है। और जो आगे आने वाला JLPT है वो भी मैक्सिमम चांस है कि वो कैंसिल हो जाए। तो अगर आप JLPT की प्रिपरेशन कर रहे हो तो उसको कंटिन्यू रखो। अगर आपने अपनी पूरी प्रिपरेशन कर रखी थी जो आपने एग्ज़ाम देना है वो तो आप करो ही करो, बट अगर आपको लगता है कि यार मैंने बहुत प्रिपरेशन कर लिया है, मुझे अभी कुछ नया पढ़ना है, जैसे कि आपने चार पांच बार फुल कंप्लीट रिवाइज कर रखा है, तो आपको मैं ये सजेशन देता हूँ कि अपना जो एडवांस लेवल है ना, नेक्स्ट लेवल का वोकेबलरी उठाओ, या फिर नेक्स्ट लेवल की कोई एक चीज़ पकड़ो, रीडिंग हो गई जैसे, उसको पकड़ो, उसको यूज़ करो, उस बुक को थोड़ा और ज़्यादा एडवांस पढ़ने की कोशिश करो, ताकि आपकी जो वोकेबलरी है वो इंक्रीज़ हो पाए। क्योंकि जब आप एग्ज़ाम देते हो तब उसमें जो वोकेबलरी आती है तो ऐसा नहीं है कि वो सिर्फ इतनी फिक्स्ड वोकेबलरी में से ही आएगी, वो आगे पीछे से भी आ सकती है, वो हायर लेवल की भी आ सकती है। ऐसा कुछ नहीं होता है कि आपको सिर्फ जो बुक दी हुई है उसी में से सिलेबस आएगा, आपका एडवांस लेवल का भी सिलेबस आता है। तो बेहतर यही है कि आप अपनी कंटिन्यू रखो अपनी तैयारी को। अगर आपको आपने, मैं आपको सीधा बोल देता हूँ, अगर आपने चार से पाँच टाइम पूरा फुल रिवाइज नहीं किया है अपनी सारी मिला के, वोकेबलरी, दोकाई, कांजी सेक्शन, ठीक है, और लिसनिंग और ग्रामर, ये सारे के सारे अगर पांच बार आपने रिवाइज नहीं कर रखे हैं तो आपको रिवाइज करने की ज़रूरत है। तो इसलिए अपना जो आगे का है वो ज़रूर करते रहिए। आपको बहुत ही रिक्वायरमेंट है कि आप, अगर आपने पांच बार नहीं कर रखा है तो आपको पांच बार करने की रिक्वायरमेंट है। अगर आप सोच रहे हो कि मुझे तो आता ही है, मैंने ये तो किया रखा है, कर रखा है, बट जब आप एग्ज़ाम देने जाओगे तब आप देखोगे कि यार वही जो आपने कर रखा है ना वो भी मुश्किल लगने लग जाता है, क्योंकि एग्ज़ाम का माहौल कुछ ऐसा होता है। तो बेहतर है कि आप चार से पांच बार पहले तो रिवीजन, फुल रिवीजन करो। दूसरा, अगर आपने इतनी कर रखी है कि भाई मैं तो अब पागल हो जाऊंगा पढ़ के, तो फिर अपना एडवांस नेक्स्ट लेवल पर जंप करो, उसको पढ़ो, नई चीज़ें सीखो और उनको जो पुरानी चीज़ें सीख रखी हैं उनके साथ मिक्स करो। तो I hope कि ये आपको वीडियो जो मेरा पसंद आया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो। आपकी जो भी प्रॉब्लम्स हैं जापानीज़ लर्न करने में तो आप मुझसे डिस्कस कर सकते हो। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। Thank you for watching this video. मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए सायोनारा।